था कि पता नहीं भगवान कितनी परीक्षाएं क्यों ले रहे हैं और अभी छोड़ना, मतलब क्या चाह रहे हैं कि मैं छोड़ दूं, नहीं करूं, बट कहीं ना कहीं शायद वो साइन था कि आप स्ट्रांग निकलो, आप निकल जाओगे, बस करते रहो।
जी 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 जी। जी जी जी।
आ, मैंने दो हज़ार बीस में अपनी तैयारी स्टार्ट की थी और उसके बाद में तेईस में सिलेक्शन हो गया, तो मैंने 2020 में अपनी जॉब क्विट करी थी।
अच्छा। अच्छा। अच्छा मैम, जब आप सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे थे 2020 से लेकर अंतिम रूप से चयनित होने तक में, आपको कौन-कौन सी कठिनाइयों का सामना करना पड़ा था जीवन में, चाहे वो किसी प्रकार का, फिर किस प्रकार से आपको ये मोटिवेशन आया कि सिविल सर्विस के एग्जाम में आपको जाना चाहिए? ऐसा क्या हुआ आपके साथ में अचानक से, मतलब जॉब आप कर ही रहे थे, फिर ऐसा क्या क्यों जाना आना पड़ा इसमें?
नहीं, अचानक से तो नहीं हुआ।
हम्म।
वो हम बचपन से, मतलब मैं जहाँ से आती हूँ वहाँ पे कभी कोई था नहीं और हम दूर से ही देखते थे कि ऑफिसर्स आ रहे हैं कभी स्कूल में किसी उसमें, तो हमेशा से लगता था कि करना है, बट
हम्म। हम्म, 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 हम्म। मैम, फिर किस प्रकार से आपको ये मोटिवेशन आया कि सिविल सर्विस के एग्जाम में आपको जाना चाहिए? ऐसा क्या हुआ आपके साथ में अचानक से, मतलब जॉब आप कर ही रहे थे, फिर ऐसा क्या क्यों जाना आना पड़ा इसमें?
नहीं, अचानक से तो नहीं हुआ।
हम्म।
वो हम बचपन से, मतलब मैं जहाँ से आती हूँ वहाँ पे कभी कोई था नहीं और हम दूर से ही देखते थे कि ऑफिसर्स आ रहे हैं कभी स्कूल में किसी उसमें, तो हमेशा से लगता था कि करना है, बट थोड़ा सा फाइनेंशियल इश्यूज़ थे जिनकी वजह से मैं तुरंत आफ्टर जॉब जॉब नहीं कर सकता, मतलब मुझे जॉब लेनी चाहिए थी, जॉब लेनी पड़ी तो, बट उसके बाद मतलब था कि करना है, बस टाइम सही ढूंढ रही थी कि कब मिले और अब स्टार्ट करें।
हम्म। हम्म, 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 हम्म। जी, जी। हाँ, जी, जी। जी, जी, जी। हाँ, हाँ। अच्छा, अब मैम इस आपकी सफलता में सबसे बड़ा योगदान और श्रेय किन किन लोगों का रहा है? आप चाहें तो समय लेके नाम भी अगर भूले नहीं, क्योंकि काफ़ी लोग नाराज भी हो जाते हैं दोस्त यार में, तो इस वजह से आप बताएं।
जी। आ, आ, बहुत सारे लोगों का योगदान रहा है, तो सबसे पहले तो भगवान का, जिन्होंने मतलब पहुंचाया तो उनका ही है।
जी, जी। जी, जी।
मेरे मम्मी पापा, मेरी बहन, मेरे फैमिली मेम्बर, दादाजी, नाना जी, चाचा चाची, बहुत सारे मेरे फ्रेंड्स रहे।
हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। हम्म। हम्म।
कुछ आ, एक साहिल सर थे जो एक फ्री इनिशिएटिव चलाते थे, वो कॉपीज़ चेक करते थे मेंस की, तो मैं उनको भी बोलूँगी।
हम्म। जी, जी। जी, जी।
मेरे फ्रेंड्स थे जो इस जर्नी में, उत्कर्ष, रुचि, ये लोगों ने भी मतलब जब मैं डिमोटिवेट होती थी तो बोलते थे कि ठीक है, हो जाएगा, हो जाएगा।
हम्म। जी, जी, जी।
और भी बहुत से मेरे स्कूल फ्रेंड्स थे, बहुत सारे, मतलब कई लोगों ने मुझे सपोर्ट किया है, बोला है, तो
जी, जी। लोग जी, जी अब मैम आपका ऑप्शनल और माध्यम कौन सा था?
Uh, मेरा माध्यम जो मतलब मेरी स्कूलिंग जो थी वो हिंदी मीडियम में हुई है पूरी, पर ग्रेजुएशन मेरा क्योंकि इंग्लिश में आईआईटी में इंग्लिश से ही होता है, तो मैंने जो मेंस लिखा है वो इंग्लिश में लिखा है, तो मेरा मीडियम इंग्लिश में ही मैंने यूज़ किया है।
जी जी हाँ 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 जी। और अच्छा, और पढ़ाई में आपने हिंदी का मतलब यूज़ किया है?
हाँ, मैंने टिल ट्वेल्थ मैंने हिंदी मीडियम से ही पढ़ाई करी है।
अच्छा मैम, आपका ये कौन सा अटेम्प्ट मेंस को लेकर के था और इंटरव्यू को लेकर के कौन सा अटेम्प्ट था?
ये मेरा सेकंड मेंस था और फर्स्ट इंटरव्यू था।
अच्छा मैम, सिविल सर्विस में आप कब तैयारी करने आए थे, कब आपने जॉब क्विट की थी और कब आए थे तैयारी करने?
आ, मैंने आ, 2020 में अपनी तैयारी स्टार्ट की थी और उसके बाद में 23 में सिलेक्शन हो गया, तो मैंने 2020 में अपनी जॉब क्विट करी थी।
अच्छा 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 मैम, जब आप सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे थे 2020 से लेकर अंतिम रूप से चयनित होने तक में, आपको कौन-कौन सी कठिनाइयों का सामना करना पड़ा था जीवन में, चाहे वो किसी प्रकार का मेंटली, चाहे जो भी चीज़ें हों, तो आप बताएं। हम्म,
चैलेंजेस तो बहुत सारे थे, पर मेजर जो मुझे चैलेंजेस थे कि जब जैसे ही मैंने स्टार्ट किया 2-3 महीने बाद कोविड हो गया और मेरी पूरी फैमिली में सबको कोविड हो गया।
हम्म, जी
मेरी मम्मी को इतना ज़्यादा था कि मतलब हमें ऐसा लग रहा था कि ऑक्सीजन, वेंटिलेटर, हम हॉस्पिटल्स ढूंढ रहे थे, ऐसी वाली क्राइसिस आ गई थी।
जी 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 जी
फिर आ, उसके बाद उस प्रॉब्लम से हम उभरे। फिर मेरा जब प्री था 2021 वाला, उसके 3 दिन पहले मेरे मम्मी पापा का एक्सीडेंट हो गया।
अच्छा।
मतलब इस टाइप से जो चैलेंजेस आए तो मुझे ऐसा लगता था कि हर वीक में मुझे ऐसा लगता था कि पता नहीं भगवान कितनी परीक्षाएं क्यों ले रहे हैं और अभी छोड़ना, मतलब क्या चाह रहे हैं कि मैं छोड़ दूं, नहीं करूं, बट कहीं ना कहीं शायद वो साइन था कि आप स्ट्रांग निकलो, आप निकल जाओगे, बस करते रहो।
जी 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 मैम। मैम, सेल्फ स्टडी से आपने तैयारी करी, कहीं कोचिंग नहीं करी थी?
जी जी, मैंने पीसीएस के लिए किसी भी टाइप की कोई कोचिंग नहीं ली।
अब अच्छा मैम, अभी हम लोग अब आएंगे उस सारी चीज़ों पे, क्योंकि हमारे व्यूअर्स जानना चाहेंगे एक सेल्फ स्टडी से भी कोई तैयारी कर सकते हैं, तो वो कहाँ कहाँ से आपने करी थी, तो कौन-कौन सी कोचिंग या इंस्टीट्यूट, ऑनलाइन इंस्टीट्यूट के माध्यम से कहाँ से आपने सहारा लिया था अपनी सेल्फ स्टडी को लेकर के?
आ, मैंने पूरा जो भी मेरी पढ़ाई थी सब, मतलब पीसीएस के लिए मैं स्पेशली YouTube को बोलती हूँ।
जी
मैंने आईएएस के लिए ज़रूर एक कोचिंग में एनरोलमेंट किया था दिल्ली में, पर मैं कर नहीं पाई थी एज कोचिंग हो, कोविड हो गया था तो मेरे को 3-4 महीने ही मैं सीरियसली कर पाई और मुझे छोड़ के फिर घर आना पड़ गया।
जी जी जी
आ, तो बट पीसीएस के लिए मैंने पूरा फुल्ली YouTube पर रिलाई किया है। स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज के प्री के लिए मैंने यूज़ किया। यूपीएससी हिंदी में गौरव सर हैं, वो मेन आंसर राइटिंग में बताते हैं कि कैसे आपको क्या करना है, आप कहाँ पे आंसर को इम्प्रूव कर सकते हो, मैप डालना।
जी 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 जी
बहुत सारे टॉपर्स के मैंने इंटरव्यूज़ देखे, कुछ आईएएस के हों जैसे अनुदीप सर थे, मतलब जिससे जहाँ पे भी हेल्प ले सकते थे मैंने वो सारा देख देख करके ही सीखा है चीज़ें।
हम्म, जी जी अच्छा, अब मैम आते हैं प्रारंभिक परीक्षा को लेकर के, आपने अपनी तैयारी में कौन-कौन से बुक्स वगैरह रखे या नोट्स रखे, कैसे पढ़ाई करी प्रारंभिक परीक्षा के लिए?
प्री के लिए स्पेशली मैंने करंट अफेयर्स के लिए तो स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज को फॉलो किया।
जी जी
इसके अलावा बहुत सारे छोटे छोटे चैनल्स होते हैं, मतलब जैसे जिसमें करंट्स होती हैं, ओशन करंट्स, तो एक छोटा सा वीडियो मिल गया दो तीन मिनट का जिसमें सारी ओशन करंट्स को समराइज़ किया होता है।
मैम इसमें टोकेंगे थोड़ा सा आपको कि क्या आपके पास कोई गाइडेंस था क्या कि किस प्रकार से आप विश्वास कर लेते थे छोटे छोटे चैनलों पे कि हमको इनसे इनसे पढ़ते जाना है, किस प्रकार से आपने इसको किया?
या जी।
क्या आपके पास कोई गाइडेंस इसके पहले था?
इसमें मेरा गाइडेंस था प्रीवियस ईयर पेपर्स।
अच्छा।
मैंने प्रीवियस ईयर पेपर्स उठा के बिल्कुल थॉरली मतलब उसी को माना है कि मेरे को वही चीज़ें पढ़नी है।
जी जी।
तो मैंने देखा कि करंट से जैसे क्वेश्चंस आ रहे हैं ज्योग्राफी में, या कैपिटल से क्वेश्चंस आ रहे हैं, मिनरल से क्वेश्चंस आ रहे हैं, तो मैंने उन्हीं एरियाज़ को गूगल पे सर्च किया कि इन पे मुझे टॉपिक पे चीज़ें मिल जाएँ, तो मैंने वहाँ से चीज़ें अपनी उठाई हैं और पिक किया।
हम्म।
और छोटे छोटे टॉपिक्स मैंने ये देखे कि हाँ ये सही है, तो मैंने उनको वहाँ से रिवाइज़ किया, वहाँ से पढ़ा।
अच्छा, तो ऐसे आपने प्रारंभिक परीक्षा की पूरी तैयारी करी।
हाँ, प्री के लिए मैंने पूरा ऐसे ही रेडी किया है अपने आप को। नोट्स मेरे नहीं, मैं थोड़ा नोट्स नहीं बना पाती थी, मेरे पास टाइम नहीं होता था, तो मैंने आ, ये करती थी कि जैसे YouTube पे कोई चीज़ देखी और वो मुझे इफ़ेक्टिव लगी तो कई बार मैं स्क्रीनशॉट ले लेती थी अपने फ़ोन से पढ़ते पढ़ते, जो मुझे लगता था ये बहुत इंपॉर्टेंट डेटा है और मैं एग्जाम के पहले रिवाइज़ करना चाहती हूँ, तो या एक चीज़ मैंने स्क्रीनशॉट ली।
जी जी। जी जी। जी। जी जी जी। हम्म, हम्म। जी।
दूसरा वो वॉच लेटर की लिस्ट एक क्रिएट कर लेती थी मैं कि प्री से पहले के लिए मुझे क्या क्या देख के जाना है, तो मैं उसको फिर देख करके लास्ट में रिवाइज़ कर लेती थी।
जी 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 अच्छा। हम्म। अच्छा, अब मैम हम जानना चाहेंगे कि करंट अफेयर को लेकर के आपने सिर्फ स्टडी फॉर सिविल सर्विस की देखी या फिर और कुछ बुक वगैरह का भी सहारा लेते थे?
आ, मैंने स्टैटिक के लिए तो जो मेरी बुक्स थी वो तो पढ़ते ही थे, जैसे पॉलिटी, करंट को लेकर के नहीं सर, मैंने हाँ स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज को ही मेजरली फॉलो किया था करंट अफेयर्स के पर्पज़ से, और मैं एक आई दृष्टि लेके आई थी पर मैंने कवर नहीं कर पाई मैं, हाँ तो मैंने स्टडी उसी को फॉलो किया था।
करंट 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 को लेकर के, करंट अफेयर के लिए। हाँ हाँ अच्छा अच्छा, कवर नहीं कर पाए। अच्छा, अब मैम आपने 21 का भी मेंस दिया था पीसीएस 2021 का।
जी जी, मैंने मेंस दिया।
आ, मैम इसमें जानना चाहेंगे कि जो सी सेट होता है, सी सेट अहम रोल करता है भले चाहे जैसा भी हो, तो इसमें आपने 21 में भी पास किया था तभी आपने मेंस दिया था, 22 में आप अंतिम रूप से चयनित भी हो, तो इसको आपने कैसे हैंडल किया था सी सेट को?
जी सर।
क्योंकि सी सेट एक ऐसा पेपर है जिसमें काफ़ी अच्छे अच्छे छात्र फेल हो जाते हैं, तो इसकी महत्वता भी बहुत ज़्यादा है, तो इसको लेकर के आप बताएं मैम, क्योंकि आप साइंस के छात्र हैं, इस वजह से मैथ वालों के लिए तो ईजी भी रहता होगा, आपने कैसे किया?
जी सर। एक्चुअली एक्चुअली मेरे लिए सी सैट कभी चैलेंज नहीं था, मतलब पर हर्डल नहीं था, क्योंकि मैंने आईआईटी से किया है तो मेरा मैथ्स अच्छा खासा स्ट्रॉन्ग है, साइंस ठीक है, तो मतलब सी सैट मुझे प्रॉब्लम नहीं हुई, तो मैंने सी सैट की कोई प्रैक्टिस भी नहीं की और मेरा ऐसे ही क्लियर हो हाँ, मैं सी सैट मेरा ऐसे ही क्लियर हो जाता था।
अच्छा अच्छा, डायरेक्ट आपने सी सेट किया। अच्छा, मतलब कुछ प्रीवियस ईयर पेपर आपने देखे कुछ ऐसे?
हाँ, एक, एक दो पेपर देख लिए थे और उससे देख करके मुझे अंदाज़ा लग गया था कि मतलब मेरा हो जाएगा, तो फिर मैंने ज़्यादा प्रैक्टिस नहीं
अच्छा, ऐसे। मैम अब आते हैं मुख्य परीक्षा पे। मुख्य परीक्षा में हिंदी और एसे आपने कहाँ से तैयारी करी थी?
की। हिंदी के लिए मैंने आदित्य पब्लिकेशन की एक बुक ली थी, उसमें जैसे विलोम शब्द या जो एकदम डायरेक्ट क्वेश्चंस होते हैं जिसमें पूरे मार्क्स लाए जा सकते हैं, पर्यायवाची हो गया, एक शब्द अनेक शब्दों के एक शब्द हो गया, ये सारा चीज़ें मैंने आदित्य पब्लिकेशन की बुक से ही किया।
जी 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 जी
इसके बाद में मैंने स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज के लेटर्स वगैरह देखने के लिए वीडियोस कुछ उनके पड़े हुए हैं फ्री में, उससे कुछ देखा।
अच्छा।
बाकी एक मतलब यही सारी चीज़ें करी थी। और जो नेट पे मैंने देखा कि कैसे क्या लिखते, टॉपर्स कॉपीज़ देखी, किसी की पढ़ी मिल जाती थी मुझे, तो फिर मैंने वहाँ से कर लिया।
अच्छा, हिंदी और ऐसे के लिए आपने ऐसे ही किया था।
हिंदी और ऐसे के लिए मैंने ऐसे ही किया।
मैम कोटेशन वगैरह आपने बनाए थे कहाँ से?
जी जी, कोटेशन मैंने नेट पे सर्च किया था। जो आईएएस टॉपर्स के वीडियोस होते थे वो लोग बताते थे। टेलीग्राम पे मुझे जैसे कुछ कोट्स मिल जाते थे। उसके अलावा फिर मैंने अलग से सर्च किया, जैसे टॉपिक में सर्च करती थी, फॉर एग्जांपल वुमेन है तो वुमेन के मैंने सर्च किया कि क्या हो सकता, जो मुझे अच्छे कोट्स लगते थे और जो मुझे लगता था मुझे ईजिली याद हो जाएंगे, इम्पैक्टफुल लग रहा है, तो मैंने एक अलग कॉपी पे उनको सारा नोट कर लिया।
हम्म, जी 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 जी
अलग अलग टॉपिक्स बना करके मैं कोट्स नोट कर लेती थी और जहाँ फिट होता था वहाँ पे फिर ऐड करती थी।
जी मैम हमारे जो व्यूअर्स हैं इनके अधिकांश ये कमेंट आते रहते हैं कि प्रारंभ टेस्ट सीरीज़ के विषय में ज़रूर सर पूछा करिए। तो प्रारंभिक परीक्षा के लिए आपने टेस्ट सीरीज़ कितनी लगाई थी और कहाँ से?
अ, मैंने टेस्ट सीरीज़ कोई नहीं लगाई थी।
अच्छा।
अ, मैं मतलब मैंने आईएएस के जब एक साल पहले मैंने आईएएस का एग्ज़ाम दिया था तो मैंने आईएएस की काफ़ी सारी टेस्ट सीरीज़ लगाई थी।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो मुझे ये था कि टाइम का इशू मेरे पास ज़्यादा नहीं आता है, मैं टाइम पे चीज़ें सॉल्व कर लेती हूँ। और टेस्ट सीरीज़ की तरह मैंने प्रीवियस ईयर पेपर्स को लगाया है।
अच्छा।
मैं पढ़ने के बाद में बिल्कुल टाइमर लगा करके मैं प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्व कर लेती थी और ये देखती थी कि मैं टाइम पे कर पा रही हूँ या नहीं कर पा रही हूँ।
अच्छा। अच्छा।
तो मैंने पी वाई के, और थोड़ा मैं कानपुर में थी, यहाँ पे मुझे मिलता नहीं था मटीरियल।
अच्छा, हाँ।
मैं लेने गई थी दो कि मुझे मिल जाए कोई टेस्ट सीरीज़, पर मुझे मिल नहीं पाई।
जी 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 मिल नहीं पाई। अब मैम तो मुख्य परीक्षा के लिए आपने कितनी टेस्ट सीरीज और कहाँ से लगाई थी?
तो मेंस के लिए मैंने 21 में तो कोई टेस्ट सीरीज़ नहीं लगाई थी, और पर 22 के लिए मैंने ध्येय आईएएस की मेंस की टेस्ट सीरीज़ लिखी थी।
जी। कितनी?
आ, एक ही लिखी थी।
एक ही लिखी थी।
हाँ।
अच्छा मैम अब आते हैं मुख्य परीक्षा में, अब जीएस फर्स्ट पेपर को लेकर के, तो आपने सेल्फ स्टडी करी है, तो जीएस फर्स्ट पेपर आपने कैसे तैयार करा अपना?
जी। आ, जो बेसिक किताबें होती हैं जैसे हिस्ट्री के लिए स्पेक्ट्रम हो गई, पॉलिटी के लिए लक्ष्मीकांत हो गई, ये सारा चीज़ तो मैंने किया ही था। इसके अलावा मैं घटना चक्र के मेंस के लेके आई थी, वो छः बुक की सीरीज़ आती है, हाँ, तो वो पूरी मैंने लेकर के, उससे क्या था मेरे पास नोट्स नहीं थे तो मैं शॉर्ट समरी वहाँ से रिवाइज़ कर लेती थी।
जी। हाँ जी आती है, जी जी हाँ। जी जी। जी जी
प्लस मेरे पास में सिलेबस मैंने प्रिंट आउट करा लिया था, सिलेबस को मैं रख लेती थी और उसके पॉइंट सर्च करती थी, उसमें जो मुझे चीज़ें मिल जाती थी, मतलब मैं रिवीजन ऐसे करती थी कि गूगल पे चीज़ें करती थी कि मैंने सिलेबस लिया, उसको पेस्ट किया, उसमें से जो मुझे नहीं आता था उसको नोट कर लिया, क्योंकि पूरा एकदम थॉरो नोट्स तो मैंने नहीं बनाया, उतना टाइम भी नहीं था मेरे पास में, तो मैं यही करती थी, सिलेबस वाइज पूरा स्टिक करके उससे रिवाइज़ करती थी।
हाँ हाँ। जी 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 जी। उसको नोट्स कर लो। हम्म, हम्म। जी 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 जी
और पहले पढ़ती थी एक, और फिर एक वीक में जाके मैं टेस्ट दे आती थी, तो एनालाइज भी हो जाता था कि कितना ठीक ठाक जा रहा है कि नहीं।
जी जी मैम। अब मैम इसमें फिर आपने प्रीवियस ईयर पेपर कितने साल तक लगाया था मुख्य परीक्षा के लिए?
टू थाउजेंड एटीन से लगाए थे, एटीन लगाया, नाइनटीन, ट्वेंटी, ट्वेंटी वन।
हाँ अच्छा, ट्वेंटी वन तक लगाया।
जी जी जी।
मैम इसी श्रेणी में जीएस सेकंड पेपर के लिए आप बताएं, इसके लिए फिर आपने कैसे अपना रणनीति रखी थी?
मैंने बिल्कुल सेम रणनीति, मतलब G S one, G S two, G S three, G S four, exactly same चीज़ अपनाई थी।
अच्छा सेम। अच्छा
जी एस फोर पे थोड़ा अलग किया था एथिक्स की वजह से, उसमें एग्जाम्पल्स और चीज़ें, हाँ इंटीग्रिटी जी थोड़ा हाँ।
जी मैम जी जी। एथिक्स एप्टीट्यूड एंटीग्रिटी वाले पेपर थोड़े टफ होते हैं तो उसके लिए व्यूअर्स को थोड़ा बताएं मैम कैसे किया आपने।
जी, उसके लिए सबसे पहले मैंने बेस तो क्या किया, जो एक सिलेबस अगर आप डाउनलोड करो तो उसमें टर्म्स लिखे रहते हैं, कीवर्ड्स को पहले सर्च किया, उनकी डेफिनेशंस याद करी, फिर उसके एग्जाम्पल्स ढूंढे, नेट पे ढूंढे, कुछ प्रीवियस ईयर जो टॉपर्स थे आईएएस पीसीएस के जो निकले हुए थे उनकी कॉपीज़ पढ़ी, उन्होंने जिस तरीके से एग्जाम्पल्स को यूज़ किया था उन एग्जाम्पल्स को मैंने यूज़ किया, चार्ट्स, फ्लो चार्ट्स, डायग्राम, ये सब मैंने टॉपर्स से ही मतलब देखे थे कि कैसे वो लोग यूज़ करते हैं, और फिर मैंने उस तरीके से अपना बनाया, कुछ खुद के क्रिएट किए कि ऐसा डायग्राम बना सकते हैं, फ्लो चार्ट बना सकते हैं, तो वही चीज़ें करी।
जी जी हम्म, जी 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 अच्छा, अब मैम आते हैं इंटरव्यू को लेकर के, साक्षात्कार।
जी जी जी।
जैसा कि फाइनल साक्षात्कार होने से पहले आपने कहीं मॉक इंटरव्यू दिया था?
जी जी दिए थे।
कहाँ कहाँ पे?
आ, दो तो मैंने ऑनलाइन दिए थे यूपीएससी हिंदी के।
जी जी जी।
इसके अलावा मैंने एक दिन लखनऊ गई थी और वहाँ पे मैंने आकार आईएएस का और ध्येय का एक मॉक इंटरव्यू दिया था, दो।
अच्छा अच्छा, हाँ हाँ, अच्छा वहाँ दिया, तो उसका बेनिफिट होता है?
जी। हाँ जी, बेनिफिट तो होता है, कॉन्फिडेंस आ जाता है, पर एकदम ब्लाइंडली फॉलो नहीं करना होता है। कई बार एकदम कोई एक एकदम अलग डायरेक्शन में चीज़ें बता देगा, कोई दूसरा अलग डायरेक्शन में बता देगा, तो वो तो नहीं पता चलता कि, बट आप अपने ऊपर कॉन्फिडेंस रखिए।
जी जी हाँ जी जी जी
और एक ये होता है ना, बोर्ड के सामने, एक्सपीरियंस लोगों के सामने आप कैसे जा रहे हो, कैसे बोल रहे हो, तो आपको थोड़ा पोस्चर, आपके हाथ ज़्यादा मूव कर रहे हैं क्या, आपकी बॉडी लैंग्वेज कैसी है, इन सब में काफ़ी हेल्पफुल होता है।
हम्म, जी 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 जी। मैम इंटरव्यू जो आपका लोक सेवा आयोग पे हुआ था, इसमें किसके बोर्ड में आपका इंटरव्यू था?
आ, मेरा हरीश प्रताप सिंह सर के बोर्ड में था।
अच्छा, अब मैम जो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग से अभी ऑप्शनल हट चुका है, इसको लेकर के आप क्या सोचते हो?
आ, अच्छा है, पैरिटी क्रिएट हो गई, वरना बहुत सारे लोगों को लगता था कि साइंस का ऐसा है या मतलब बहुत सारी प्रॉब्लम चल रही थी, पता नहीं चलता था हिस्ट्री में कम मिल रहा है, कभी सोशोलॉजी में कम मिल रहा है, कभी साइंस में कम, तो पता नहीं था।
जी जी हम्म, जी जी
अब ऐसा है कि सब लोग एक ही प्लेटफॉर्म में हैं और आराम से कर सकते हैं, लोगों के मन में ये डाउट नहीं आएगा कि ऑप्शनल की वजह से मेरा नहीं होगा।
जी जी कि जी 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 बिल्कुल सही बात है।
तो
आ, मैम कुछ आ, जो मोटिवेशन हम अपने व्यूअर के लिए लेंगे आपसे, लेकिन उसके पहले जानना चाहेंगे कि जैसे आप पढ़ाई करते थे तो पढ़ाई के दरमियान आप आपको बोरियत भी होती होगी, मतलब तो उस प्रकार से उस हैंडल कैसे करते थे आप उस चीज़ को, इंटरटेनमेंट बेस में कैसे,
जी हाँ, एंटरटेनमेंट के लिए तो मैं मैं सोशल मीडिया में तो नहीं थी, मैंने जानबूझ के अपने आप को कट ऑफ किया हुआ था सारे, जितना भी पहले तो इंस्टा इंस्टा में तो अकाउंट था भी नहीं, फेसबुक में था, वो भी ब्लॉक कर रखा था।
सोशल मीडिया वगैरह में भी जैसे? हाँ जी हाँ हाँ जी
मेरा मेरा एंटरटेनमेंट मेरी फैमिली होती थी, मैं घर पे ही रह के पढ़ती थी, तो रूम पे पढ़ती थी। फिर जब मेरा ऐसा होता था कि बहुत बोर हो रहा है, अच्छा नहीं लग रहा है, डीमोटिवेट हो रहा है, रोना आ रहा है, तो मैं पापा मम्मी के पास आ जाती थी बैठने।
हम्म, हम्म, जी हाँ
फिर मैं उनसे बातें करती थी इधर उधर की, कुछ ऐसे बातें करो, टाइम पास कराओ।
हाँ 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 जी जी
कभी कभार उनको लेकर के यहाँ पे एक पास में ऐसे पार्क है, तो मैं वहाँ चली जाती थी कि चलो मेरे साथ चलो, थोड़ी देर वॉक करके आते हैं।
हाँ हाँ अच्छा हाँ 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 हाँ।
तो ये मेरा मेजर एंटरटेनमेंट होता था।
अच्छा मैम, पढ़ाई का आपका रूटीन अगर आप शेयर कर पाएँ तो क्या रूटीन रहता था आपकी पढ़ाई का?
आ, मैं खाना पानी मतलब जो बेसिक काम है उनके अलावा जनरली यही होता था, सो करके फिर पढ़ाई करते रहो।
हम्म।
तो ऐसे घंटे वाइज मैंने ऐसे कभी डिवाइड करके नहीं किया कि पहले दो घंटे पढ़ाई करनी है।
जी जी जी। जी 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 हाँ हाँ। जी जी।
उठती थी करीब दो तीन दो घंटा पढ़ाई करती थी, फिर वही रूटीन वर्क जो भी नहाना वगैरह करती थी, खाना खाया, फिर मैं दोपहर को एक घंटा नैप भी लेती थी, सोती थी, फिर उठती थी, फिर दो घंटे का सेशन लगाती थी, फिर बीच में कभी खाना वगैरह लंच डिनर, तो उसके बाद फिर पढ़ना, तो जनरली यही फॉलो होता था।
हम्म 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 हम्म। जी जी। जी जी। अच्छा ये सारी चीज़ें। हाँ मैम तो फिर आपकी तरफ से हमारे जो व्यूअर्स हैं इनकी इनके लिए कुछ कम शब्दों में मोटिवेशन आपकी तरफ से।
आ, बस यही है, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती है। बस ब्लाइंडली इसी को फॉलो करिए, आप लोग करते रहिए, हो जाएगा। थोड़ा देर लग सकती है बट होगा।
जी मैम।
हर दूसरे दिन मुझे भी लगता था कि नहीं होगा शायद, या गलत तो नहीं किया इस पे आकर के, बहुत सारे डाउट्स आते हैं मन में।
जी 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 हो, हो जाता है।
जब तक हम लाइन के इस तरफ रहते हैं हमारे मन में डेली कोई ना कोई ऐसे अपने लिए डाउट्स आते हैं, बट हो जाता है, करते रहो।
तो मैम आपने इतना कीमती समय हमारे लिए और हमारे चैनल के लिए दिया, इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद ma'am।
Thank you so much sir.
और आगे के लिए बहुत ढेर सारी शुभकामनाएं कि आगे आपका सिलेक्शन एसडीएम पद पे जरूर हो।
बिल्कुल sir, thank you so much.
तो जी हाँ दोस्तों, जो भी चैनल पर नया रहा हूँ चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें ताकि उत्तर प्रदेश लोक सेवा और अन्य भर्ती विभाग तरफ से कोई भी महत्वपूर्ण अपडेट हो आप सभी लोगों से मिस ना होने पाए। दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम चैनल का लिंक दे देंगे, वहां से आप सभी लोग टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लें। वहां पीसीएस 2021 के अधिकारी, एसडीएम, डिप्टी एसपी, नायब तहसीलदार और भी अधिकारी वहां पर जुड़े हुए हैं जो आप सभी लोग के लिए आगामी होने वाली परीक्षाओं में एज ए मोटिवेशन और कुछ मटेरियल वगैरह प्रोवाइड करवाते रहेंगे। कोशिश रहेगी पीसीएस 2022 के भी काफ़ी सेलेक्टरों को वहाँ पर जोड़ करके आप सभी लोग की हेल्प करवाई जाती रहे, जो कि निःशुल्क रहेगा। बाकी वीडियो को देखते रहें, दोस्त यार से शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।